हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं डॉक्टर सुशील आपका Physics May I Help You channel में स्वागत करता हूं। मैं पिछले 22 सालों से teaching कर रहा हूं और मुझे उम्मीद है और साथ ही मुझे विश्वास है कि Physics से रिलेटेड आपकी जितनी भी समस्याएं होंगी मैं उनको सॉल्व करने में आपकी जरूर सहायता कर पाऊंगा। तो फिर शुरू करते हैं। आजकल हम कर रहे हैं क्लास टेंथ की Physics को, जिसके अंतर्गत हम कर रहे हैं टेंथ की Physics का चैप्टर नंबर थर्ड। और पिछली क्लास में हमने विभव तथा विभवांतर के बारे में चर्चा की थी। आज उसी से आगे हम टॉपिक को आगे कंटिन्यू कर रहे हैं और आज का टॉपिक बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। आप एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कहिए, आप हम कह सकते हैं कि ELECTRICITY की आगे के जो हमारे क्वेश्चंस आएंगे या आगे के जो कॉन्सेप्ट आएंगे उनके हिसाब से कहिए या कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के हिसाब से कहिए, यह टॉपिक बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। और यदि आपको यह समझ में आ गया तो जो ELECTRIC सर्किट हमारे होते हैं, जिनके लिए काफी बच्चों को काफी परेशानी उठानी पड़ती है उनको सॉल्व करने में, वो आप चुटकियों में कर पाएंगे, बड़ी आसान लगेंगे आपको वो। तो शुरू करते हैं। फिलहाल हमारा टॉपिक है ओम का नियम, जिसे हम कहते हैं Ohm's law. Ohm's law ELECTRICITY का हम कह सकते हैं एक आधारभूत सिद्धांत है। ऐसा आधारभूत सिद्धांत है कि जैसे आपने देखा होगा कि हमारे जो मैकेनिक्स होती है यानी कि यांत्रिकी होती है, उसमें न्यूटन के लॉ आधारभूत सिद्धांत होते हैं। इसी प्रकार ELECTRICITY में या ELECTRIC परिपथों में, विद्युत परिपथों के लिए ओम्स का नियम एक आधारभूत सिद्धांत है। तो क्या कहता है ओम्स का नियम? ओम्स का नियम कहता है कि यदि हम किसी चालक को लें और चालक के सिरों के बीच यदि हम एक विभवांतर अप्लाई करें, एक विभवांतर लगाएं, तो चालक में एक विद्युत धारा बहना प्रारंभ हो जाती है। और चालक में जो वैद्युत धारा प्रवाहित होती है वह इस बात पर निर्भर करती है कि आपने उस चालक के सिरों के बीच में विभवांतर कितना लगाया। यदि विभवांतर का मान ज्यादा होगा तो बहने वाली धारा का मान ज्यादा होगा, यदि विभवांतर का मान कम होगा तो बहने वाली धारा का मान भी कम होगा। तो इस प्रकार से ओम्स ने जो नियम दिया है उसका स्टेटमेंट यह है कि जब किसी चालक के सिरों के बीच कोई विभवांतर लगाया जाता है तो चालक में बहने वाली धारा विभवांतर के समानुपाती होती है। और कंडीशन क्या है? बशर्ते उस चालक का जो ताप है वह अपरिवर्तित रहे। ऐसा ना हो कि आपने विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हो और इसी बीच उस चालक के ताप को आप बढ़ा दें, तब ये ओम्स का नियम काम नहीं करेगा। तो आप इसको समझते हैं डायग्राम से। हमने कहा कि यहां हमने एक चालक तार लिया, ये एक चालक तार है। आप समझते होंगे चालक किसे कहते हैं। चालक से अर्थ है कि वे सभी पदार्थ जिनके भीतर से विद्युत धारा आसानी से प्रवाहित हो जाती है।
अब कुछ हम कहते हैं पदार्थों को हम कहते हैं चालक है और कुछों को कहते हैं हम अचालक है। तो चालक वो होते हैं जिनके भीतर विद्युत धारा को प्रवाहित होने के लिए मुक्त आवेश उपलब्ध होते हैं। हमने पिछली क्लास में कहा था कि विद्युत धारा जो है वो है आवेशों का प्रवाह। यदि किसी चालक में, यदि किसी हम कह सकते हैं पदार्थ में यदि आवेश प्रवाहित हो पाए एक सिरे से दूसरे सिरे तक, तो हम कहेंगे वो क्या होते हैं, चालक होते हैं। और जिनमें यह आवेश नहीं होते कि हम एक सिरे से दूसरे सिरे तक आवेश जा पाए विभवांतर लगाने पर, उन पदार्थों को हम कहते हैं अचालक। तो जब भी चालक की बात आएगी तो आपको समझना है कि वे सभी पदार्थ जिनके भीतर यह गुण है कि उनके सिरों पर विभवांतर लगाया जाए तो उनमें क्या होगा, विद्युत धारा यानी कि आवेशों का प्रवाह प्रारंभ हो जाएगा। तो हमने यह क्या लिया, एक चालक। यह इसके दो सिरे हैं, पहला सिरा ये वाला, दूसरा सिरा ये वाला। इन सिरों के बीच में एक विभवांतर लगा रहे हैं। तो विभवांतर का अर्थ है कि एक सिरे का विभवांतर होना चाहिए ज्यादा और दूसरे सिरे का विभवांतर होना चाहिए कम, तब इन दोनों का जो अंतर होगा वो कहलाएगा विभवांतर। तो इनके बीच जो विभवांतर अप्लाई किया है, मान लेते हैं वो कितना है, V है, V विभवांतर है। तो जैसे इन दोनों सिरों के बीच में हम विभवांतर लगाते हैं, तुरंत इस चालक के भीतर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो प्रारंभ गति करना प्रारंभ कर देते हैं। और इलेक्ट्रॉन क्या है, आवेशी है। तो यदि इलेक्ट्रॉन गति करेगा तो निश्चित रूप से इस चालक पे क्या बहना प्रारंभ हो जाएगी, वैद्युत धारा बहनी प्रारंभ हो जाएगी। तो हमने कहा मान लेते हैं इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स थे, ये इलेक्ट्रॉन्स जो थे इन्होंने इधर की ओर गति करना प्रारंभ कर दिया। हम कह रहे हैं ये, ये इलेक्ट्रॉन्स है, इन्होंने इधर गति करना प्रारंभ कर दिया। तो इलेक्ट्रॉन किस दिशा में बह रहे हैं, इस दिशा में जा रहे हैं। तो बहने वाली धारा की दिशा क्या होगी, इस दिशा में। तो इस दिशा में जो धारा बहेगी मान लेते हैं वो क्या है, आर आई। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि जिस दिशा में इलेक्ट्रॉन प्रवाहित होते हैं वैद्युत धारा की दिशा उसकी विपरीत ली जाती है। और ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि स्टार्टिंग में साइंटिस्टों ने यह माना कि जब किसी चालक के सिरों के बीच में विभवांतर लगाया जाता है तो उस चालक में धनावेश गति करना प्रारंभ कर देते हैं। और साथ ही यह माना कि जो धनावेशों की गति करने की दिशा होगी वही क्या होगी, वैद्युत धारा की दिशा होगी। बाद में हम देखते हैं कि यदि धातुओं की बात करी जाए तो धातुओं में जो आवेश का प्रवाह है वो इलेक्ट्रॉन के रूप में होता है। देखिए सब चीजों में आवेश का प्रवाह इलेक्ट्रॉन नहीं है। यदि आप कोई एक वैद्युत अपघट्य लें, वैद्युत अपघट्य का मतलब कोई रासायनिक एक विलयन, और उसमें यदि विद्युत धारा प्रवाहित कराना चाह रहे हैं तो वहां पर इलेक्ट्रॉन नहीं चलेंगे, वहां चलेंगे आयन। और आयन दो प्रकार के होते हैं, एक धनायन और एक ऋण आयन। तो धनायन क्या है, एक प्रकार से धनावेश, ऋणायन क्या है, एक प्रकार से ऋणावेश। तो जिस दिशा में धनावेश चलते हैं उसी को हम क्या लेते हैं, वैद्युत धारा के प्रवाह की दिशा।
और धातुओं की बात करी जाए तो धातुओं में तो हम कह रहे हैं आयन नहीं है, आयन नहीं चल रहे हैं, वहां पर क्या चल रहे हैं, इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉनों पे कैसा आवेश है, ऋण आवेश। तो जिस दिशा में इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं, इस दिशा में यदि इलेक्ट्रॉन चल रहे हैं तो बहने वाली धारा की दिशा क्या होगी, इस तरीके से ली जाएगी। तो आप इस बात को जरूर ध्यान रखिएगा कि किसी भी चालक में धारा की जो दिशा होगी वो इलेक्ट्रॉनों के प्रवाह की दिशा के या इलेक्ट्रॉनों के चलने की दिशा की विपरीत दिशा में होगी। तो इतनी बात हमने बता दी। तो अब क्या कहा ओम्स ने, क्या कहा कि जब किसी चालक के सिरों के बीच एक विभवांतर लगाया जाता है तो उस चालक में बहने वाली धारा उसके समानुपाती होती है। समानुपाती का अर्थ है कि V जो होगा वो अनुक्रमानुपाती होगा I के। देखिए दो संबंध होते हैं, विभिन्न जो चर होते हैं, चर मतलब जो बदलते हैं। तो यहां पर V भी क्या है, एक चर है जो बदल सकता है, और I भी क्या है, एक चर है जो कि बदल सकता है। और इन दोनों के बीच ऐसा संबंध है कि यदि यह बदलेगा तो यह भी बदलेगा। और किस रूप में बदलेगा, बदलेगा इस रूप में, यदि V का मान बढ़ाएंगे तो I का मान भी बढ़ जाएगा। तो इस प्रकार के संबंध को हम कहते हैं समानुपाती का संबंध। और एक और संबंध आता है देखिए, जिसको हम कहते हैं व्युत्क्रमानुपाती का संबंध, जिसमें एक चीज बढ़ती है तो दूसरी चीज घट जाती है। तो इन दोनों के बीच में कैसा संबंध है, समानुपाती का। तो यह हमारा क्या है, ओम्स लॉ। ये ही हमारा ओम्स लॉ कहलाता है कि चालक के सिरों के बीच लगाया गया विभवांतर भी उस चालक में बहने वाली धारा आई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। अब मैं अनुक्रमानुपाती का निशान हटाना चाह रहा हूं, तो हटाते हैं, तो V अनुक्रमानुपाती की जगह ले लिया मैंने बराबर, साथ में अनुक्रमानुपाती का निशान हटाए तो एक कांस्टेंट ले लेंगे आर, और साथ में हमारा क्या आ जाएगा आई। जहां जो आर होता है इसे कहते हैं समानुपाती नियतांक, समानुपाती नियतांक यह आर है, और इसी को हम कह देते हैं चालक का प्रतिरोध, चालक का प्रतिरोध। आप इनको, इन दोनों में से कोई भी बात इसे कह सकते हैं। तो ये इसको प्रदर्शित करता है। अब हम कहें कि हमारे पास फार्मूला आया V is equal to I R, V is equal to R I लिख लीजिए या I R लिख लीजिए, एक ही बात है। अब इनमें से किसके क्या-क्या मात्रक होते हैं, देखिए V का मात्रक हम आपको बता चुके हैं। V का मात्रक क्या होता है, V नापा जाता है वोल्ट में। I क्या है, वैद्युत धारा, इसका मात्रक क्या होता है, एम्पियर। अब बात आती है आखिर ये प्रतिरोध R का मात्रक क्या होगा। तो इसको निकालने के लिए पहले हम R की वैल्यू निकालते हैं। तो R बराबर क्या हो जाएगा, I इसके नीचे चले जाएगा तो क्या हो गया, V अपॉन I। तो आप ओम्स के नियम को चाहे इस रूप में लिखिए चाहे आप इस रूप में लिखिए, दोनों एक ही बात है। तो R क्या है, प्रतिरोध है, और प्रतिरोध का मात्रक क्या है, प्रतिरोध का मात्रक है V क्या है, हम कह सकते हैं विभवांतर है, इसका मात्रक क्या है, वोल्ट।
और आई क्या है? वैद्युत धारा, इसका मात्रक क्या है? एम्पियर। तो आर का जो मात्रक है वो है वोल्ट बटे एम्पियर। यह क्या हो गया? आर यानी कि प्रतिरोध का मात्रक हो गया। अब आर के मात्रक को हम एक और साइंटिस्ट थे ओम्स, जिन्होंने ओम्स ने जिन्होंने यह नियम प्रतिपादित किया था, उनके सम्मान में इस प्रतिरोध के मात्रक को हम ओम लेते हैं। तो क्या लेंगे इसको? ओम। आप चाहे इसे ऐसे लिखिए या इसके लिए संकेतांक होता है इस प्रकार का संकेतांक, चाहे आप इस प्रकार का संकेतांक इस्तेमाल कीजिए, दोनों का ही अर्थ क्या होगा? ओम होगा। तो आर का मात्रक क्या हो गया? ओम। वी का मात्रक क्या हो गया? वोल्ट। और आई का मात्रक क्या हो गया? एम्पियर। तो हमें पता चल गया जो ओम है वो वोल्ट बटे एम्पियर के बराबर होता है। और चाहे आप प्रतिरोध के मात्रक को वोल्ट बटे एम्पियर लिखिए या फिर क्या लिखिए, ओम लिखिए। अब बात आती है कि बहुत से स्थानों पर आपसे एक ओम की परिभाषा पूछ ली जाती है। तो हमने कहा एक ओम की परिभाषा क्या करेंगे, यहां पर लिख लीजिए एक, यहां पर भी लिख लीजिए एक और नीचे भी लिख लिया एक। तो अब क्या आया, एक ओम बराबर एक वोल्ट बटे एक एम्पियर। तो परिभाषा कैसे निकालेंगे? बिल्कुल पहले वाला मेथड है कि यदि यहां पर हमने परिभाषा क्या दी थी कि जब किसी चालक के सिरों के बीच में विभवांतर लगाया जाता है तो उसमें बहने वाली धारा उसके अनुक्रमानुपाती होती है या समानुपाती होती है। तो इसी यहीं से हम इसकी परिभाषा ड्राइव करेंगे। हम कहेंगे यदि किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट का विभवांतर लगाया जाए और चालक में बहने वाली धारा का मान एक एम्पियर हो तो हम कहेंगे उस चालक का प्रतिरोध कितना होगा, एक ओम के बराबर होगा। या दूसरे शब्दों में कहें, एक ओम वह प्रतिरोध है कि जब किसी, जो कि किसी चालक के सिरों के बीच एक वोल्ट विभवांतर लगाने पर उस चालक में बहने वाली धारा का मान एक एम्पियर हो जाए, तो वह हम क्या कहेंगे, क्या है, एक ओम प्रतिरोध होगा उसका। तो मुझे लगता है आप परिभाषा आसानी से इसके लिख भी सकते हैं, बना भी सकते हैं। तो अब हमने यह तो समझ लिया कि आर क्या होता है, प्रतिरोध, पर वास्तव में प्रतिरोध है क्या, ये हमने इसको मैथमेटिकली समझ लिया, फॉर्मूले के रूप में समझ लिया, लेकिन प्रतिरोध क्या हुआ? प्रतिरोध का अर्थ होता है कि किसी चीज के मार्ग में रुकावट डालना। अब यदि यहां पर रुकावट पड़ रही है तो किसके मार्ग में पड़ रही है, बात आती है। यदि प्रतिरोध का अर्थ है कि मार्ग में रुकावट डालना, किसी चीज में रुकावट डालना, काम में बाधा डालना, तो यहां पर यह प्रतिरोध का क्या अर्थ है और ये किसकी, किस चीज में बाधा डाल रही है? तो देखिए यह बाधा डाल रही है धारा के मार्ग में, जो वैद्युत धारा प्रवाहित हो रही है उसके मार्ग में जो बाधा आ रही है उसको ही हम क्या कह देते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। उसी को क्या कहते हैं हम, प्रतिरोध। तो प्रतिरोध क्या है, यह हमने क्या क्या है, यह धारा के मार्ग में उत्पन्न अवरोध को अवरोध को क्या कहते हैं? प्रतिरोध कहते हैं, प्रतिरोध कहते हैं। तो ये हमें बात समझ में आ गई कि क्या कहते हैं, धारा के मार्ग में जो अवरोध उत्पन्न हो रहा है उसी को हम क्या कहेंगे? प्रतिरोध कहेंगे। अब धारा के मार्ग में तो प्रतिरोध है, लेकिन धारा कैसे बह रही है? आप जानते हैं धारा बह रही है, आवेशों का प्रवाह है। यानी कि जब धातु की बात करी जाए तो चालक की बात करी जाए, धातु की बात करी जाए, तो उसमें जो आवेश बह रहे हैं, आवेश कौन है? इलेक्ट्रॉन। तो इलेक्ट्रॉन जब चल रहे हैं तो वही तो धारा है, आवेशों के प्रवाह को तो हम धारा कहते हैं। तो यदि ये धारा के मार्ग में प्रतिरोध या अवरोध उत्पन्न कर रहा है, इसका मतलब है कि यह आवेशों के प्रवाह के मार्ग में अवरोध उत्पन्न कर रहा है। तो मुझे लगता है बिल्कुल बात एकदम क्रिस्टल क्लियर होगी होगी आपको कि प्रतिरोध का अर्थ है कि प्रतिरोध किसी चालक का, किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके द्वारा वह आवेशों के प्रवाह में क्या करता है, अवरोध उत्पन्न करता है। इतनी बात आप और लिख लीजिएगा। अब हम ओम्स के नियम को थोड़ा और डिटेल में समझते हैं। ओम्स का नियम देखिए क्या कह रहा है, कहता है V जो है वो अनुक्रमानुपाती है I के, या दूसरे शब्दों में कहें V और I का जो अनुपात है वह क्या है, R के बराबर है। और R क्या है, एक हमेशा ध्यान रखिएगा, R क्या है, एक नियतांक है, एक कांस्टेंट है, यह किसी चालक के लिए बदलेगा नहीं। यदि मैं कोई एक चालक ले लूं, एक चालक तार ले लूं या एक धातु का तार ले लूं, अब उसमें यदि मैं विद्युत धारा प्रवाहित करूं, चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाऊं जिससे उसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो जाए, तो जैसे जैसे वोल्टेज का मान बदलूंगा, चालक के सिरों का विभवांतर बदलूंगा, वैसे वैसे उस चालक में बहने वाली धारा का मान भी परिवर्तित होगा, वो भी बदलेगा। और कैसे बदलेगा? क्योंकि अनुक्रमानुपाती है, इसका अर्थ है वोल्टेज बढ़ाऊंगा तो धारा का मान भी बढ़ेगा और वोल्टेज घटाऊंगा तो धारा का मान भी घटेगा। और इन दोनों का जो ये अनुपात है, वोल्टेज और धारा का अनुपात जो है वो हमेशा कांस्टेंट होगा, नियत होगा, वो कभी बदलेगा नहीं। तो इस चीज को कि ये कैसे कांस्टेंट है, कैसे नहीं बदलेगा, इस चीज को हम थोड़ा समझ लेते हैं तो आपको और क्लियर हो जाएगा। हमने कहा मान लेते हैं मेरे पास एक चालक है, उसके सिरों के बीच मैंने वोल्टेज लगाई भी और उसमें बहने वाली धारा का मान मान लेते हैं आई है। तो पहले मैंने वोल्टेज लगाई, मान लेते हैं मैंने दो वोल्ट लगाई, तो बहने वाली धारा का मान एक एम्पियर था। फिर मैंने तीन वोल्ट लगाई तो बहने वाली धारा का मान एक दशमलव पांच एम्पियर आ गया। फिर मैंने चार वोल्ट लगा दी तो बहने वाली धारा का मान हमने कहा दो वोल्ट हो गया। और फिर मैंने सीधे छह वोल्ट लगा दी तो बहने वाली धारा का मान क्या हो गया, तीन एम्पियर हो गया। ये हो गया।
अब हम देखते हैं कि क्या इसमें क्या रिलेशन है, क्या संबंध है। इसको हम एक ग्राफ से प्लॉट करते हैं, क्योंकि कई बार एग्जाम्स में आपको ओम्स लॉ से रिलेटेड ग्राफ के प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, तो वो चीज आपकी मजबूत हो जाए, यहां पर उसको प्लॉट करके आपको दिखा रहे हैं। हमने कहा हम बना रहे हैं V तथा I की में ग्राफ खींच रहे हैं, तो ये हमारा कहलाता है V तथा I graph. ये जो हमारी Y अक्ष है, इस Y अक्ष में हम क्या ले रहे हैं, मान लेते हैं वोल्टेज ले रहे हैं, हम ले रहे हैं V की वैल्यू ले रहे हैं, तो ये हमारा क्या आ गया V, और ये हमारा क्या हो गया, मान लेते हैं I, ये X अक्ष है। V क्या है वोल्ट में, और I क्या है एम्पियर में, एम्पियर में। अब हमने कहा ये बिंदु क्या होता है जीरो, यहां पर धारा का मान भी जीरो और वोल्टेज का मान भी जीरो होता है। तो मुझे लगता है ग्राफ बनाना आपको आता होगा। यदि ग्राफ बनाना नहीं आता तो नाइन्थ के कुछ वीडियोस देखिएगा आप, नाइन्थ क्लास के, वहां मैंने ग्राफ बनाना आपको डिटेल में समझा रखा है, तो वो देखिएगा। जो मैंने अभी करंटली एक दो चैप्टर के स्टार्टिंग के जो करे हैं चैप्टर एट के, उसमें जाकर के देखिएगा तो ग्राफ आपको समझ में आ जाएगा। तो हमने कहा यहां पर V का मान भी इस बिंदु पर क्या है जीरो, और धारा I का मान भी इस बिंदु पर क्या है जीरो है, दोनों स्थितियों पे जीरो है। अब हम यहां पर देखते हैं वोल्टेज का मान दो तीन चार छह है, तो कैसे बनाएंगे, समान दूरी पर लेंगे। यहां पर जीरो है तो यहां पर ले लिया एक, यहां पर ले लिया दो, यहां पर ले लिया तीन, यहां पर चार, यहां पर पांच, और यहां पर क्या हो गया छह। ये वोल्ट हैं। और इधर की ओर बहते हैं, धारा का मान ले लेते हैं, तो इधर की ओर हमने लिया धारा का मान यहां पर ले लेते हैं, मान लेते हैं यहां पर ले लिया एक, यहां पर ले लिया दो, यहां पर ले लिया हमने तीन, इतना ले लिया। तो अब कैसे ग्राफ बनेगा ये समझिए। ग्राफ बनाने के लिए सबसे पहले हम यहां देखते हैं वोल्टेज का मान कितना है दो, तो हमने क्या करा, वोल्टेज का मान कितना है दो, तो इस दो से यहां वोल्टेज यानी कि V, ये V चीज है, तो V कहां आ रही है, यहां पर आ रही है, तो V का मान दो है, तो यहां पर जीरो है, यहां एक है, यहां दो है, तो दो को करती हुई एक डॉट डॉट करके ऐसी एक रेखा खींच देनी है आपने, किसके समांतर, एक्स अक्ष के समांतर। अब देखिए जब वोल्टेज का मान दो है तो धारा का मान कितना है एक एम्पियर, तो एक कहां है, ये हमारी क्या है धारा आई को प्रदर्शित कर रही है। जब धारा आई की बात करेंगे तो एक्स अक्ष को देखेंगे, ध्यान रखिएगा, और जब वोल्टेज की बात आएगी तो हम वाई अक्ष को, खड़ी अक्ष को देखेंगे। तो अब आई का मान है एक एम्पियर, तो हम ऐसी वाली अक्ष को देखेंगे, यहां जीरो है, यहां पर कितना है एक, तो ये वाला बिंदु हुआ, तो यहां से खड़े में यानी कि वाई अक्ष के समांतर आपको रेखा खींचनी है।
ये हमने खींच दी। जहां पर इन दोनों ने एक दूसरे को काटा उस स्थान पर एक बिंदु लगा लीजिए ऐसे करके। अब बाकी चीजों की हमें जरूरत नहीं है तो बाकियों को आपने मिटा देना है। यह हमारे पास पहला बिंदु आ गया। आगे चले, जब वोल्टेज का मान है तीन ओम, तो तीन ओम सॉरी तीन वोल्ट, तो कितना है तीन वोल्ट कहां है, ये वाला बिंदु है तीन वोल्ट। तो तीन वोल्ट से हम क्या करेंगे, इस बिंदु से ऐसे चलती हुई एक डॉट डॉट करती हुई रेखा खींच दी। तो जब ये तीन है तो ये कितना मान है, इसका मान है एक दशमलव पांच एम्पियर। तो एक दशमलव पांच किसके बराबर होगा, एक और दो के ठीक बीच वाला बिंदु क्या होगा, एक दशमलव पांच होगा। तो यहां से हम ये मान लेते हैं बीच का बिंदु है, तो यहां से डॉट डॉट करती हुई क्या कर रहे हैं, ऊपर की ओर एक रेखा खींच रहे हैं। तो जहां पर ये एक दूसरे को काटेंगी वहीं पर हम क्या लगा लेंगे, एक गोला लगा लेंगे ऐसे करके, और बाकियों को मिटा देंगे। तो ये हमने ग्राफ का दूसरा बिंदु बना दिया। तीसरा देखिए वोल्टेज का मान कितना हो गया, चार वोल्ट। तो चार वोल्ट कौन सा हुआ, यह वाला हुआ। तो ऐसे यहां से डॉट डॉट करती हुई एक सीधी रेखा ऐसे खींच दी। तो धारा का मान कितना है, दो एम्पियर। तो दो एम्पियर यानी कि दो से ऊपर की ओर एक रेखा खींच दीजिए, ये खींच दी। तो ये यहां दोनों ने एक दूसरे को काटा, वहीं पर हमने क्या लगा लिया, एक बिंदु लगा लिया, ऐसे गोला बना दिया, बाकियों को मिटा दिया। अब एक और रह गया हमारे पास रीडिंग, ये छह वोल्ट है तीन एम्पियर है। तो छह वोल्ट कौन सी है, ये वाली है। तो यहां से डॉट डॉट करती हुई एक रेखा खींचनी है ऐसे में, ये खींच दिया। और धारा का मान कितना है, तीन एम्पियर। तो तीन एम्पियर तीन कहां है, ये वाला है। तो यहां से ऊपर से ला करके ये हमने एक रेखा खींच दी। ये दोनों ने एक दूसरे को कहां काटा, इस बिंदु पर काट दिया। तो बाकियों की आवश्यकता नहीं है, इसकी आवश्यकता नहीं है। अब यदि इन सबको मिलाती हुई एक सीधी रेखा खींच दी जाए तो हम सबको मिलाती हुई एक सीधी रेखा खींच देते हैं, ये इस तरीके से। तो यह प्रदर्शित करती है वी आई ग्राफ को। ध्यान रखिएगा किसको प्रदर्शित कर रही है, वी आई ग्राफ को प्रदर्शित करती है। यह हमारा है वी आई ग्राफ। और इस ग्राफ का जो ढाल है, इस ग्राफ का जो ढाल है वह प्रदर्शित करेगा किसको, हम कहेंगे आर को प्रदर्शित करेगा एक प्रकार से। और आर का मान क्या है, कांस्टेंट है, नियत है, आप ये भी ध्यान रखना। अब नियत कैसे है इसको समझते हैं। हमने कहा यहां पर हमारे पास V का मान जब दो था तो धारा I का मान कितना था, एक था। तो इस वाली स्थिति के लिए मैं R का मान निकाल रहा हूं, R बराबर, देखिए कैसे निकलता है। R का सूत्र क्या है, R बराबर है V अपॉन I। तो V का मान देखिए V अपॉन I है, ध्यान रखिएगा, यहां पर लिख लेते हैं R बराबर V अपॉन I बराबर। अब यहां पर देखें इस रीडिंग के लिए V का मान कितना, दो और I का मान एक। तो V का मान ऊपर क्या लिख लेंगे, दो, और I का मान क्या लिख लेंगे, एक। तो दो में एक का भाग देंगे तो कितना आएगा, दो एकम दो, यानी कि मान कितना आ गया, एक आ गया। तो ये पहला हमारे पास आ गया।
अब इधर की ओर चलें, दूसरे हिस्से में चलें तो दूसरे हिस्से में आप देखिए V का मान कितना है तीन और I का मान कितना है एक दशमलव पांच। तो V का मान कितना रख लिया आपने ऊपर तीन और I का मान नीचे क्या है एक दशमलव पांच। तो तीन में एक दशमलव पांच का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, सॉरी यहां पर हमने गड़बड़ कर दिया, एक में दो का भाग देंगे तो ये तो दो आएगा। तो जैसे यहां पर करेंगे तीन में एक दशमलव पांच का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा दो। तो यहां पर दो आ गया, इसको भी हम बंद कर देते हैं। अब आगे वाले में चले, इस रीडिंग में चले तो यहां पर आर वी अपॉन आई, तो वी का मान कितना है चार, तो क्या लिख लेंगे चार, और आई का मान कितना है यहां दो, तो चार में दो का भाग दिया फिर से कितना आ गया, फिर से दो आ गया। और फिर अब यहां वाली लास्ट रीडिंग देखते हैं, V का मान कितना है छह और I का मान कितना है तीन, तो लिख लिया यहाँ छह बटे तीन भाग दिया तो कितना आया दो। तो आप देखिए सब स्थितियों में जो आर का मान आ रहा है, यहां भी दो ओम आ रहा है, यहां भी दो ओम आ रहा है, यहां पर भी दो ओम आ रहा है, यहां पर भी दो ओम आ रहा है। इसीलिए हम कह रहे हैं कि किसी चालक के लिए आर का मान क्या होता है, कांस्टेंट होता है। जैसे जैसे अपने वोल्टेज बढ़ाते रहे वैसे वैसे धारा का मान भी उसी अनुपात में बढ़ता चले गया। इसको कहते हैं हम नियतांक। और हमेशा ध्यान रखना V तथा I के बीच कभी भी आप ग्राफ खींचेंगे तो वह हमेशा इस प्रकार से आपको दिखाई देगा, यह ध्यान रखना। तो R का मान आप चाहते तो यहां ग्राफ से भी निकाल सकते थे। ग्राफ में कोई भी बिंदु ले लीजिए, मान लेते मैं ये वाला ले रहा हूं, ये ले रहे हैं इसको, ध्यान रखिए यहां पर V का मान कितना है चार, R का मान निकाल रहे हैं, V का मान कितना है चार, क्योंकि V को प्रदर्शित कर रहा है, ये V बराबर है चार, तो चार, और I का मान कितना है यहां पर दो, ये किसको प्रदर्शित कर रहा है I को, तो क्या हो गया दो, तो भाग दे दिया तो कितना आ गया दो, और साथ में क्या हो गया ओम। तो R का मान कितना आया दो ओम निकल करके आ गया, हमें ये बात पता चल गई। तो यह हमारा क्या है VI ग्राफ है, और इसमें R के मान जो ढाल है वो R को प्रदर्शित करता है। इस ढाल का कम होना, इस ढाल का अधिक होना इस बात को बताएगा कि किस धातु में R का मान ज्यादा है, किस धातु में R का मान कम है। यदि यह इस तरीके से बढ़ेगा, ऊपर की ओर बढ़ेगा, तो इसका मतलब है R का मान ज्यादा होगा। यहीं पे बता देते हैं, हमने कहा ये हमने दो ग्राफ लिए, ये हमारा है V तथा I, ये वाला, दूसरा भी क्या है V तथा I ग्राफ है। इनके ग्राफ के ढाल इस प्रकार से आई, एक का ऐसे आया और एक का ऐसे आया। ये हमारा पहला है मान लेते हैं, ये हमारा पहला वाला है और ये हमारा दूसरा है। तो ये भी किसको प्रदर्शित करेगा आर को, ये भी किसको प्रदर्शित कर रहा है आर को, मान लेते हैं आर वन को कर रहा है are to को। तो बताइए किसका मान ज्यादा होगा, क्योंकि ग्राफ की ढाल इसकी ऊपर है, ये ज्यादा खड़ा है, इसका पड़ा है, तो हम लिखेंगे आर वन का मान बड़ा होगा किससे, are to से।
तो बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में ये प्रश्न आता है, दो ग्राफ आपको दे दिए, बताइए इसमें किसमें आर का मान अधिक होगा। तो आपने ग्राफ देखना है क्योंकि V अपॉन आई का मान है ये पर, पर ध्यान रखिएगा इसमें क्या होना चाहिए, आपके वाई अक्ष में क्या होना चाहिए वी, और एक्स अक्ष में क्या होना चाहिए आई। तब इनके बीच में यदि ग्राफ हो तो जिसका ग्राफ ज्यादा खड़ा होगा उसमें आर का मान ज्यादा होगा। यदि उल्टा हो जाता, वी हमारा एक्स अक्ष पे आ जाता, आई वाई अक्ष पे चले जाता, तो जो फ्लैट होता, जो नीचे वाला होता, वहां पर मान क्या होता, ज्यादा होता। तो मुझे लगता है इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी। आप इसे एक बार नोट कीजिए, फिर हम आगे से कंटिन्यू करते हैं। अभी हमने यह समझा कि ओम का नियम क्या होता है और उसी के दौरान हमने यह समझा कि प्रतिरोध क्या होता है। प्रतिरोध को हमने बताया कि प्रतिरोध किसी धातु का, किसी चालक का वह गुण है जिसके द्वारा वह किसी, अ, चालक में बहने वाली धारा के मार्ग में अवरोध उत्पन्न कर रहा है। अब बात आती है कि क्या यह वास्तव में गुण है, क्योंकि हम यदि किसी चालक के सिरों के बीच विभवांतर लगाते हैं तो हमारी इच्छा होती है कि उसमें क्या हो, प्रतिरोध कम से कम हो, जिससे कम से कम फोर्स लगाना पड़े, कम से कम हम क्या करें, विभवांतर लगाएं और धारा अधिक से अधिक हो। क्योंकि प्रतिरोध क्या कर रहा है, धारा के मार्ग में, आवेश वाहकों के मार्ग में प्रतिरोध उत्पन्न कर रहा है। और ऐसा नहीं है कि सब धातुओं में, सब चालकों में, सब प्रकार के हम कह सकते हैं कंडक्टर्स में, चालकों में या धातुओं में इस प्रतिरोध का मान समान हो। सारे के सारे जो पदार्थ होते हैं वह अलग-अलग तरीके का प्रतिरोध प्रदर्शित करते हैं, एक जैसा प्रतिरोध नहीं होता। तो अब बात आती है कि अगर अलग-अलग चालक अलग-अलग प्रतिरोध उत्पन्न करते हैं तो आखिर वह प्रतिरोध किन-किन बातों पर निर्भर करेगा। तो वही अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि प्रतिरोध को कि, या फिर हम कह सकते हैं किसी चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक, इंग्लिश में कह सकते हैं फैक्टर अफेक्टिंग द रेजिस्टेंस, किस किस चीज को प्रभावित करेंगे ये समझते हैं। तो देखिए जो प्रतिरोध होता है यह तीन बातों पर निर्भर करता है। पहला, चालक की लंबाई, चालक की लंबाई एल। दूसरा, चालक के एकांक परिच्छेद का क्षेत्रफल, चालक के एकांक परिच्छेद का क्षेत्रफल, परिच्छेद का क्षेत्रफल यानी कि ए के, और दूसरा उस पदार्थ का गुण, पदार्थ के नैसर्गिक गुण पर, नैसर्गिक गुण कि वह स्वयं पदार्थ कैसा है। अलग अलग पदार्थ, जैसे हम डेंसिटी की बात करते हैं ना, घनत्व की, वो घनत्व भी एक प्रकार से पदार्थ का नैसर्गिक गुण होता है। इसी कारण हमें लोहा भारी प्रतीत होता है और लकड़ी हल्की प्रतीत होती है। तो वो उसका क्या है, धातुओं का एक प्रकार से पदार्थों का नैसर्गिक गुण होता है घनत्व। ठीक इसी प्रकार का एक नैसर्गिक गुण क्या होता है, चालकों का भी होता है या पदार्थों का भी होता है, जो कि क्या करते हैं, प्रतिरोध को प्रभावित करते हैं। तो कौन कौन से तीन फैक्टर्स हैं जो किसी चालक के प्रतिरोध को प्रभावित करेंगे? पहला तो उस चालक की लंबाई कितनी है, और ये लंबाई के क्या होता है, अनुक्रमानुपाती होता है। ध्यान रखिएगा कि जो आर है, यहां पे लिख दें, जो आर है किसी चालक का प्रतिरोध होता है वह अनुक्रमानुपाती होता है चालक की लंबाई एल के। इसका अर्थ है कि जितना लंबा चालक बनाते जाओगे उतना ज्यादा प्रतिरोध का मान बढ़ता चले जाएगा। दूसरी बात, जो आर है वो व्युत्क्रमानुपाती होता है उस चालक के एकांक परिच्छेद के क्षेत्रफल के। एकांक परिच्छेद का क्षेत्रफल क्या हुआ, हमने कहा ये मैंने एक चालक तार बना दिया, तो इस चालक तार, इस चालक तार की यदि मैं यहां से एक काट ले लूं, एक छोटी सी कटिंग कर लूं, तो ये जैसे मेरे पास ये मैंने कहा मार्कर है, यदि एक चालक होता तो यदि बीच से मोटा है तो इसकी एकांक परिच्छेद का क्षेत्रफल ज्यादा होगा। ये इस बिंदु से पतला है तो यदि तार इतना पतला होगा तो उसके एकांक परिच्छेद का क्षेत्रफल क्या होगा, कम होगा। तो हम देख रहे हैं कि ए और आर में व्युत्क्रमानुपाती का संबंध है, और व्युत्क्रमानुपाती का संबंध आप समझते हैं कि जैसे जैसे ए का मान बढ़ाओगे, यानी कि चालक तार को मोटा करते जाएंगे, वैसे वैसे प्रतिरोध का मान घटता चले जाएगा। इसलिए आपने देखा होगा कि जो हमारे पोल से जब हम डायरेक्ट कोई वायर लेकर के आते हैं घरों में सप्लाई के लिए, कभी आप देखना उस मोटे से तार को यदि छील के देखोगे उस पर एक सिंगल तार आपको दिखाई देगा और वो मोटा सा होगा। उसका क्या बेनिफिट है? उसका बेनिफिट ये होता है कि उसमें प्रतिरोध का मान क्या होता है, घट जाता है। जैसे जैसे एकांक परिच्छेद का मान बढ़ता जाएगा वैसे वैसे प्रतिरोध का मान क्या होगा, घटता है। तो फिलहाल ये चीज हमारे को यहां पर यह बताती है। अगली चीज हम देखें, तीसरा हम कहते हैं पदार्थ के नैसर्गिक गुण। तो नैसर्गिक गुण यहीं पर उत्पन्न होकर के आएगा। यदि हम इन दोनों नियमों को आपस में जोड़ दें तो हम कहेंगे आर अनुक्रमानुपाती होगा एल अपॉन ए के, और यदि अनुक्रमानुपाती का निशान हटाना है तो एक कांस्टेंट ले लेंगे, तो क्या हो जाएगा आर इज इक्वल टू, और कांस्टेंट लेंगे rho into L upon A, जहां जो रो है ये है अनुक्रमानुपाती नियतांक, और इसे ही हम क्या कह देते हैं, चालक का विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता या स्पेसिफिक रेजिस्टेंस भी कहते हैं इंग्लिश में इसे। अब यह बात ध्यान रखना कि विशिष्ट प्रतिरोध चालक का नैसर्गिक गुण है, यह नहीं बदला जा सकता। आप चालक के प्रतिरोध को तो क्या कर सकते हैं, बदल सकते हैं। कैसे? चालक की लंबाई आप देख रहे हो इसके अनुक्रमानुपाती है, प्रतिरोध कम करना है तो चालक की लंबाई कम कर दीजिए, प्रतिरोध को और कम करना है तो अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल को बढ़ा दीजिए, तो हो जाएगा चेंज। लेकिन ये जो रो है जिसको हम अनुक्रमानुपाती नियतांक कह रहे हैं और साथ ही इसी को कह रहे हैं कि चालक का विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता है, ये चालक का नैसर्गिक गुण है, आप इसे नहीं बदल सकते। चालक की लंबाई बढ़ा करके आप इतना बड़ा बंडल ले लीजिए किसी धातु के तार का और एक छोटा सा पीस ले लीजिए, दोनों का जो विशिष्ट प्रतिरोध होगा वो बिल्कुल बराबर होगा। बिल्कुल वही है, लोहे का एक बड़ा सा ब्लॉक ले लीजिए, लोहे की एक छोटी सी हम कह लें कील ले लें, दोनों का जो घनत्व होगा वो समान होगा, वो नहीं बदलने वाला, वो आकार की चीजों पर निर्भर नहीं करता। ठीक वैसे ही विशिष्ट प्रतिरोध भी चालक का नैसर्गिक गुण है, यह विभिन्न बातों पर यानी कि लंबाई और क्षेत्रफल पर निर्भर नहीं करता। तो मुझे लगता है इतनी बातें आपको समझ में आ गई होगी। अब यदि इसका यहां पर हम मात्रक निकालना चाहें, क्योंकि बाकी सबका मात्रक तो आपको पता है, आर का मात्रक क्या होता है ओम, रो क्या है विशिष्ट प्रतिरोध, एल क्या है लंबाई और ए क्या है क्षेत्रफल। तो एक तो ये सूत्र आपको ध्यान रखना है, क्योंकि यह सूत्र कुछ जो हमारे न्यूमेरिकल्स हैं उसमें बहुत अच्छा इस्तेमाल होगा ये सूत्र। सेकंड, यदि हम यहां से रो की वैल्यू निकालें तो क्या निकलेगी, रो इज इक्वल टू ए की आर में गुणा हो जाएगी, आर इंटू क्या आ जाएगा, ए ऊपर आ जाएगा और एल कहां चले जाएगा नीचे। तो ये विशिष्ट प्रतिरोध का क्या आ गया, सूत्र आ गया। इसका मात्रक क्या होगा, देखिए जो आर है हमारा ये तो क्या है ओम में होता है, ए क्या है क्षेत्रफल, क्षेत्रफल यानी कि मीटर गुणा मीटर, और नीचे एल क्या है लंबाई, वो भी क्या होगी मीटर, तो मीटर से ऊपर की मीटर गुणा मीटर की एक मीटर कट जाएगा, तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा रो का, रो का मात्रक विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक ये हो जाएगा ओम मीटर। तो कहीं भी न्यूमेरिकल्स में किसी चीज में आपको ओम मीटर कहीं शब्द दिखे मात्रक में तो आप समझ जाना ये किसको बता रहा है, ये विशिष्ट प्रतिरोध को प्रदर्शित करता है। तो इतनी बातें हमारे को क्या आ गई, समझ में आ गई। अब हम समझते हैं कि जब हम कहते हैं कि यह चालक तार है और यह कुचालक है तो ऐसा क्यों कहते हैं। वो एक प्रकार से प्रतिरोधकता को या विशिष्ट प्रतिरोध को भी प्रदर्शित करता है।
और हम यदि देखते हैं हमारे पास जो पदार्थ आते हैं, हम ELECTRICITY में जितने भी हम वैद्युत उपकरण बनाते हैं, उन वैद्युत उपकरणों में अलग-अलग चालकों का और हम कह सकते हैं कुचालकों का, दोनों का प्रयोग करते हैं। चालकों का इसलिए करते हैं कि जिससे हम क्या कर सकते हैं, वैद्युत धारा को या विद्युत को एक स्थान से दूसरे स्थान तक आसानी से प्रवाहित करवा पाएं। और अचालकों का उपयोग इसलिए करते हैं जिससे हमारे को विद्युत से किसी प्रकार की कोई मानवीय क्षति ना हो। आपने देखा होगा जितने भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस होते हैं, जितने भी हमारे वैद्युत उपकरण होते हैं, उनकी बाहर की बॉडी जो होती है, कोशिश की जाती है वह किसकी बनाई जाए, प्लास्टिक की बनाई जाए। और यदि बाहर की बॉडी आप मेटल की भी देखेंगे तो उनके जो हैंडल्स होंगे, जो ऑपरेटिंग वाली चीजें होंगी जिनको आदमी पकड़ता है, वह हमेशा क्या होते हैं, प्लास्टिक के बनाए जाते हैं। आपने कभी पेचकस पे ध्यान दिया हो तो आप देखते हैं पेचकस का आगे का सिरा तो क्या होता है, मेटल का बना हुआ होता है, लेकिन पीछे वाला हिस्सा आप देखोगे वो किसका होता है, प्लास्टिक का बना होता है। तो वहां पर आपको प्रतिरोध वाले पदार्थों की जरूरत पड़ेगी जो विद्युत धारा को आपके तक पहुंचने से रोक दे, ऐसे पदार्थों की आवश्यकता होती है। तो जब हम चालकों का उपयोग करते हैं तो वहीं पर हम उपयोग करते हैं एक प्रकार की धातुओं का जिसे हम कहते हैं मिश्र धातुएं। कौन सी धातुएं? मिश्र धातुएं। और मिश्र धातुएं या हम धातुएं ही कहते हैं। मिश्र धातुओं का अर्थ क्या है? जब एक से अधिक धातुओं को आपस में मिला करके बनाई जाती हैं, न्यूनतम कर देते हैं। अब साथ ही हम ये कहते हैं कि इनका प्रतिरोध कितना होता है जो मिश्र धातु होती है। यदि प्रतिरोध न्यूनतम होगा तो इसका अर्थ है उस पदार्थ की चालकता अच्छी होगी, वो जल्दी से क्या करेगा, धारा को एक जगह से दूसरी जगह तक भेजेगा, ज्यादा अमाउंट में भेजेगा, ज्यादा मात्रा में भेजेगा। तो हम क्या कहते हैं, ऐसे जो पदार्थ होते हैं उनकी जो हम कह सकते हैं प्रतिरोधकता होती है वो कम होती है। और कितनी होती है मिश्र धातु की प्रतिरोधकता? ये होती है हमारी दस की घात माइनस आठ से दस की घात माइनस छह ओम मीटर के बीच में होती है इनकी प्रतिरोधकता। किसकी? इन मिश्र धातुओं की प्रतिरोधकता। तो बहुत कम है प्रतिरोधकता, क्योंकि दस की घात माइनस आठ माइनस छह है तो बहुत कम प्रतिरोधकता है। तो हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी का लॉस नहीं होता, जल्दी से धारा एक सिरे से दूसरे सिरे तक पहुंच जाती है। और यदि हम उसकी बात करें जो हमारे इंसुलेटर होते हैं, अचालक पदार्थ होते हैं, ये होते हैं अचालक पदार्थ। ये कौन कौन से होते हैं? जैसे हो गया रबड़, या क्या हो गया शीशा। इनकी जो प्रतिरोधकता होती है, इनकी जो प्रतिरोधकता होती है वह प्रतिरोधकता होती है लगभग दस की घात बारह से लेके प्लस बारह से दस की घात प्लस सत्रह ओम मीटर के बीच की होती है। अब देखिए इनकी प्रतिरोधकता बहुत ज्यादा है, तो एक सिरे से धारा को दूसरे सिरे तक पहुंचाने के लिए बीच में प्रतिरोधकता इतनी ज्यादा है कि धारा या आवेश एक सिरे से दूसरे सिरे तक नहीं पहुंच पाते, इसलिए इनके बीच में इनसे कोई भी धारा प्रवाहित नहीं होती है। तो इतनी बात समझ में आ गई। तो अब एक तरफ तो आपको लग रहा होगा कि प्रतिरोध क्या है, एक ऐसी चीज है कि जो गड़बड़ है, इसको हम कम करने की कोशिश कर रहे हैं, इसीलिए हम क्या करते हैं, मिश्र धातुओं का उपयोग कर रहे हैं। और दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि हम कुछ चालकों का भी या अचालकों का भी प्रयोग कर रहे हैं जिनका प्रतिरोधकता बहुत ज्यादा है, जिससे हम क्या करें, विद्युत के झटके से बच पाएं। इसीलिए आप देख लोगे तारों के जो बाहर होती है वो किसकी होती है, रबड़ की कोटिंग या प्लास्टिक की कोटिंग हुई हुई रहती है, जिससे आप हाथ भी लगाएं उसमें विद्युत धारा भी प्रवाहित हो, आप बाहर से उसे छू भी लें तो क्या हो, क्योंकि वो अवरोध है, वो एक प्रकार से अचालक पदार्थ है, तो आपको किसी भी प्रकार का कोई झटका नहीं लगता। एक तो ये बात आ गई। अब बात आती है जो हम ये प्रतिरोध होता है इसको बहुत हम कह सकते हैं बहुताय रूप में इसका उपयोग करते हैं। कैसे करते हैं बहुताय रूप में उपयोग? क्योंकि हम जितने भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बनाते हैं उन इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के अलग-अलग अवयवों के लिए धारा का मान कभी कहीं हमें कम की आवश्यकता होती है, कहीं हमें ज्यादा की आवश्यकता होती है। तो यदि हमें धारा को घटाना है तो काफी आसान है, हम उसके मार्ग में क्या लगा दें, प्रतिरोध लगा दें। प्रतिरोध लगाएंगे तो प्रतिरोध क्या करेगा, धारा को मार्ग में अवरोध उत्पन्न करेगा। तो जैसे जैसे प्रतिरोध के एक सिरे पर धारा ज्यादा होगी, जैसे वो अगले सिरे पर जाएगी धारा का मान घट जाएगा। तो जितनी आपको धारा को घटाना है उसी हिसाब से आप प्रतिरोध लगा देंगे। तो प्रतिरोधों का यह उपयोग है। अब आपको लग रहा होगा कि इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों की तो बात हम बाद में समझेंगे, क्या कुछ व्यवहारिक जीवन में उपयोग है? हम कह सकते हैं बिल्कुल है। अब देखिए आप घरों में पंखे यूज करते हैं तो पंखे का जो रेगुलेटर है वो क्या चीज है? वो यही तो चीज है कि आप एक वो परिवर्ती प्रतिरोध कह सकते हैं उसको। क्या शब्द कहेंगे? परिवर्ती प्रतिरोध। परिवर्ती प्रतिरोध क्या है? आपने पंखे का स्विच ऑन कर दिया, लेकिन जब आप रेगुलेटर को जीरो में रखते हैं, घुमा करके उसकी नॉब को जीरो करते हैं, तो पंखा नहीं घूमता, जबकि स्विच ऑन है, स्विच ऑन है, लेकिन रेगुलेटर जीरो करने का अर्थ है कि इतना अधिक प्रतिरोध उत्पन्न कर दिया है आपने कि आगे बहने वाली धारा का मान शून्य हो गया, या इतनी मामूली धारा बह रही है जो पंखे को घुमा नहीं पा रही है। अब आप रेगुलेटर को घुमा करके नॉब को क्या करते हैं, वन पे लाते हैं। जैसे ही वन पे लाते हैं पंखा धीरे धीरे घूमना शुरू हो जाता है। इसका अर्थ क्या हुआ कि अब बहने वाली धारा का मान क्या है, धारा तो बह रही है लेकिन अभी उसका मान क्या है, कम, तो इसलिए पंखा धीरे धीरे घूम रहा है। आप दो तीन चार पांच जैसे जैसे घुमाते जाते हैं वैसे वैसे पंखे की स्पीड बढ़ती रहती है। इसका अर्थ क्या है कि जैसे जैसे आप रेगुलेटर घुमा रहे हो वैसे वैसे आउटपुट धारा यानी कि बाहर निकलने वाली जो धारा है उसका मान क्या हो रहा है, बढ़ रहा है, और पंखा उतनी ही तेजी से घूम रहा है। तो इस प्रकार के प्रतिरोध को हम कह सकते हैं परिवर्ती प्रतिरोध। ये बदला बदल सकते हैं। तो इनका जो हम कह सकते हैं कि जो फिजिकल रूप से, यानी कि हम कह सकते हैं इनका फिजिकल मतलब जो भौतिक रूप से इनके आकार अलग-अलग हो सकते हैं, इनके रूप अलग-अलग हो सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक परिपथों में तो हम छोटे-छोटे रेजिस्टेंस का उपयोग करते हैं और अलग-अलग परिपथों में अलग-अलग प्रकार के प्रतिरोधों का उपयोग किया जाता है। तो फिलहाल मुझे लगता है प्यारे बच्चों कि आपको ये प्रतिरोध का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा, प्रति-, परिवर्ती प्रतिरोध भी समझ में आ गया होगा। तो यदि आपको इस टॉपिक में कहीं पर भी कोई डाउट होता है तो निसंकोच कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा, जिसका मैं समय रहते जवाब दे पाऊं। तो फिर मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए गुड बाय।